Hello everyone, welcome to my channel Ritz cooking. Friends, अभी विंटर से तो पालक बहुत ही अच्छी आ रही है। पालक की हम बहुत सारी चीज़ें बनाते हैं। आज हम बनाएंगे palak khichdi जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो सबसे पहले हम लेंगे एक कप चावल। चावल आप कोई से भी ले सकते हैं, बासमती या जीरा सर कोई से भी। एक कप लेंगे दाल। दाल भी यहाँ पर आप तुअर की भी ले सकते हैं, मूंग की भी ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने लाल वाली मसूर की दाल ली है। इसको चार से पाँच पानी से बहुत अच्छे से धो लेंगे। इसको कुकर के अंदर डाल देंगे। अब इसमें हम डालेंगे पाँच कप पानी। पानी डालने के बाद इसमें हम डालेंगे एक चम्मच नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और गैस पर चढ़ा देंगे और इसमें हम तीन विसल लगाएंगे मीडियम फ्लेम पर। तो यहाँ पर विसल लगती है जब तक हम पालक ली हमने यहाँ पर साढ़े तीन सौ ग्राम पालक लिए, इसको अच्छे से हमने धो लिया है। अब इसको ब्लांच करेंगे तीन से चार मिनट, बहुत ज़्यादा नहीं करना है। पानी गर्म हो जाए तो पालक डाल दीजिए और तीन से चार मिनट ब्लांच हो जाए तो इसको पालक को हम ठंडे पानी के अंदर निकाल देंगे ताकि इसका कलर एकदम हरा रहे। अब इसको पानी से निकाल कर और ग्राइंडर जार में डालेंगे और साथ में इसमें डालेंगे पाँच से छः हरी मिर्च। मैं यहाँ पर लाल मिर्च नहीं डालूंगी, इसलिए मैंने हरी मिर्च ज़्यादा डाली है। यहाँ पर हमने लिया है हरा वाला लहसुन, लगभग आठ से दस मैंने हरा वाला लहसुन लिया है। अगर आपके पास हरा वाला लहसुन नहीं है तो आप नॉर्मल दूसरा लहसुन भी ले सकते हैं, क्योंकि इसमें जो गार्लिक का फ्लेवर है बहुत अच्छा जाता है, तो गार्लिक ज़्यादा डलता है। इसको हम पीस लेंगे। अब यहाँ पर हमने एक कढ़ाई ली है, इसमें डालेंगे घी और इस घी गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे एक चम्मच जीरा, वन फोर स्पून हींग। इसको अच्छे से भून लेंगे। अब इसमें डालेंगे एक कटा हुआ प्याज और प्याज को भी हम अच्छे से भून लेंगे गोल्डन ब्राउन होने तक। तो प्याज हमारा अच्छे से भून चुका है। यहाँ पर हमने तीन टमाटर लिए, इसको कट कर लिया है, वो डालेंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे। पहले अच्छे से मिक्स कर दीजिए, फिर इसको ढककर आप भून लीजिए अच्छे से। जब तक हमारा टमाटर भुनता है हम खिचड़ी को खोलकर देखते हैं। इसका प्रेशर निकल चुका है। ये देखिए खिचड़ी हमारी बनकर तैयार हो गई है। अब यहाँ पर टमाटर भी अच्छे से गल चुके हैं, इसने घी छोड़ दिया है। अब जो हमने पालक, लहसुन और मिर्ची पीसी है ना, वो इसके अंदर डाल देंगे और इसको अच्छे से भूनेंगे। इसको हम ढक देंगे और लगभग पाँच से सात मिनट तक इसको अच्छे से भूनने देंगे। ये देखिए यहाँ पर लगभग सात मिनट के करीब हो चुके हैं और ये पालक हमारी अच्छे से भून चुकी है। अब इसमें हम डाल देंगे थोड़ा सा आधा कप पानी। ग्राइंडर जार में जिसमें हमने पीसा था उसमें ही पानी डाल के आधा कप के करीब पानी डाल देंगे। अब ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, अगर आपको खिचड़ी को बहुत पतला रखना है या थिक रखना है उसके हिसाब से आप पानी कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ में डालेंगे एक चम्मच नमक। नमक आप देख के डालिए क्योंकि बॉईल करते टाइम भी डाला था।
अब यहाँ पर अच्छे से सब कुछ भुन चुका है तो खिचड़ी इसके अंदर डाल देंगे, इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। मैं यहाँ पर थोड़ा थिक वाली खिचड़ी बना रही हूँ, अगर आपको पतली खानी है तो आप पानी थोड़ा ज़्यादा डाल सकते हैं। तो यहाँ पर इसको हम ढक के रख देंगे पाँच मिनट के लिए। तब तक हम यहाँ पर कढ़ाई में हमने तेल ले लिया है और इसमें हम काजू को फ्राई कर लेंगे। ये ऑप्शनल है, इसमें फ्राई किए हुए काजू और फ्राई किए हुए प्याज बहुत अच्छे लगते हैं। यहाँ पर हमने एक प्याज लिया है, इसको भी फ्राई कर लेंगे। एकदम ब्राउन होने तक, क्रिस्प होने तक इसको हम फ्राई करेंगे। ये देखिए, इसको एक छन्नी के अंदर डाल देंगे ताकि इसका जो तेल है वो निकल जाए। अब खिचड़ी को भी चेक करते हैं, लगभग पाँच मिनट के करीब हो चुके हैं और ये बिल्कुल अच्छे से बनकर तैयार हो गई है। अब इसमें एक tadka देंगे। तो यहाँ पर एक पैन ले लिया, इसमें डालेंगे एक चम्मच घी और इसमें डाल देंगे एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। तो ये अच्छे से जब तक कुछ सेकंड्स के लिए इसको डालने के बाद अब जिसमें आपको खिचड़ी सर्व करनी है ना उसमें डाल दीजिए, ऊपर से tadka डाल दीजिए, ऊपर से आप प्याज और काजू को इससे गार्निश कीजिए। अब ये हमारी बहुत ही टेस्टी सी, बहुत ही लाजवाब सी palak khichdi बनकर तैयार हो गई है। अब आप इसको खुद भी खाइए और सबको खिलाइए।